Hello, good evening everybody. As we know this is the accounts class. आज हम लोगों की फर्स्ट अकाउंट क्लास है, लेकिन फर्स्ट अकाउंट क्लास को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ों की हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो हम लोगों को एक कॉपी और पेन लेकर के बैठना है। जो चीज़ें आपको लगती, there will be no notes, कोई नोट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हम लोगों को। आपको जो चीज़ लगेगा हाँ इंपॉर्टेंट है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उसको रिकॉर्ड कर लीजिएगा। तो पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दूं। My name is Richa Kataria and I will take your accounts classes, ठीक है। तो हम लोग किसकी क्लासेस पढ़ेंगे? हम लोग अकाउंट्स पढ़ेंगे। अकाउंट्स को पढ़ने से पहले अगर हम ये देखें, हमारी जो बुक होती है उसके ऊपर ये जो अकाउंट्स लिखा हुआ है उस अकाउंट्स की मीनिंग क्या होती है। किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए सबसे पहले उसकी मीनिंग जानो कि what is an accounts, accounts होता क्या है। तो अकाउंट्स क्या होता है, अकाउंट्स की डेफिनेशन तो हमने लर्न करनी है, बाद में वो लिखना भी है एग्जाम हॉल में, लेकिन अंडरस्टैंडिंग मेंटेन पहले करनी है, ठीक है। सबसे पहले हम क्या अंडरस्टैंड करेंगे, मेंटेन अंडरस्टैंडिंग। सपोज करते हैं आपके पास एक शॉप है, ठीक है। इस शॉप के अंदर कोई एक कस्टमर है। कितना कस्टमर है? सिर्फ एक कस्टमर है, और ये कस्टमर एक ही है, इसलिए आप इसके बारे में सब कुछ जानते हो, आपको किसी को बताने की, किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। ये कस्टमर आपके पास कितनी बार दिन भर में आता है, आपसे कितना गुड्स खरीदता है, उधार कितना है, नगद कितना है, everything you know about because there is a customer. सिर्फ कितने कस्टमर, ओनली वन कस्टमर है। उसी के अगेंस्ट अगर नंबर ऑफ कस्टमर टेन हो जाए then even okay you know. अगर ये कस्टमर हंड्रेड हो जाए स्टिल you know. अगर ये कस्टमर एक हज़ार हो जाए, कितना भी इंटेलिजेंट बंदा हो वो इस एक हज़ार के बारे में उसके दिमाग से क्या हो जाएगा, स्किप हो जाएगा। तो उस स्किपनेस से बचने के लिए, उस छूट से, उस भूलने से बचने के लिए हमने क्या करना है, इनके बारे में रिकॉर्ड करना शुरू करना है। क्या करना शुरू करना है? रिकॉर्ड करना शुरू करना है। अच्छा, स्ट्रैटेजी समझ लीजिए, how will I make you learn, कैसे मैं आपको सिखाऊंगी अकाउंट्स। फर्स्ट क्लास जो होती है हमारी किसी भी चैप्टर की फर्स्ट क्लास अंडरस्टैंडिंग से होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे मैं दिखा दूंगी क्या क्या चीज़ें आपने लर्न करनी है स्टेप बाय स्टेप। कोई भी चैप्टर एक दिन में नहीं ख़त्म होगा, it will take time, क्योंकि understanding is mandatory rather than all things, ठीक है। लर्न अकाउंट्स लर्न नहीं की जाती है, अकाउंट्स को समझा जाता है। तो अभी हम लोग ने क्या पढ़ना है, what is an account, accounts होता क्या है। हमने क्या करना है, इनके ट्रांजैक्शंस को क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। और ये रिकॉर्डिंग हमारी सिस्टमैटिक वे में होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? सिस्टमैटिक वे में होनी चाहिए। एक सिस्टमैटिक वे को करने के लिए एक सिस्टम भी होता होगा। किसी चीज़ को रिकॉर्ड करना है सिस्टमैटिक वे में, तो ये सिस्टमैटिक वे जो है इसमें सिस्टम भी आया होगा। अब सिस्टम क्या होगा, इस सिस्टम के बारे में पढ़ना है हमें, ठीक है। चलिए, और क्या है, रिकॉर्ड करेंगे। किसको रिकॉर्ड करेंगे? ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे। किसको रिकॉर्ड करेंगे? ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे। और ये सारे ट्रांजैक्शंस किसमें हुए होंगे? मॉनेटरी टर्म में हुए होंगे, मनी टर्म में हुए होंगे। तो इसका मतलब what is an accounts? Accounts का मतलब होता है किसी भी ट्रांजैक्शन को जो कि मनी टर्म में हो, कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन जो मनी टर्म में हो उसको कॉपी में लिखना एक सिस्टमैटिक मैनर में क्या कहलाता है? Accounts in simple language, layman language में अगर हम लोग बात करें तो ठीक है। अब बात आती है कि जो सिस्टमैटिक वे वर्ड लिखा है हमने, उसका सिस्टम क्या है, उसका सिस्टम क्या है। तो वो सिस्टमैटिक वे का एक सिस्टम होता है। The system is known as a rule of accounts. क्या होता है? Rule of accounts, ठीक है, रूल ऑफ Accounts. अब रूल ऑफ Accounts क्या होता है ये देख लिया जाए। एक चीज अगर हम यहाँ पे भी एक चीज समझते हैं, जब हम अकाउंट करेंगे तो एक बात हमें ध्यान रखना है, अकाउंट्स करने वाला बंदा और बिजनेसमैन दोनों डिफरेंट होंगे। बिजनेस और बिजनेसमैन अलग-अलग होते हैं, ऐसा अकाउंट्स मानता है। जब अकाउंट आप रिकॉर्डिंग मेंटेन करोगे तो ये दिमाग मेंटेन करना है कि business and businessman, business and businessman both are different to each other. दोनों एक दूसरे से क्या है, अलग हैं। कैसे अलग हैं? हम जब बिजनेस Accounts करेंगे, जब हम अकाउंट को करते हैं, कभी भी कोई चीज़ गलत नहीं होगी अगर ये कॉन्सेप्ट को ध्यान रखोगे। जब भी अकाउंट करना है अपने आप को मान लेना है आप किसके पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कर रहे हो, बिजनेस के। किसके पॉइंट से कर रहे हो? बिजनेस के हिसाब से Accounts मेंटेन करते हो, ना कि बिजनेसमैन के। बिजनेसमैन कौन है we don't know. हम कौन है? हम एक बिजनेस और ये हाथ किसके हैं? बिजनेस के हाथ हैं। तो रूल क्या होते हैं? एक वर्ड आएगा डेबिट, एक वर्ड आएगा क्रेडिट। तो यहाँ पे हम तीन रूल की बात करेंगे। How many rules are there? तीन रूल्स की हम बात करेंगे, ठीक। रूल नंबर वन कहता है रियल अकाउंट। क्या कहता है? Real account. हम कौन है? बिजनेस। पॉइंट ऑफ व्यू हमारा क्या है? बिजनेस। बिजनेस के अंदर जो चीज़ें आएँगी वो चीज़ों को हम डेबिट कर देंगे, जो चीज़ें हमारी बिजनेस से जाएँगी उन चीज़ों को हम क्रेडिट कर देंगे।
What comes in business, business में जो चीज़ें आती हैं, आने वाली चीज़ों को डेबिट करिए, बिजनेस से जो चीज़ें जाती हैं, जाने वाली चीज़ों को क्रेडिट करिए। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर हमने बिल्डिंग खरीदी है, क्या खरीदी है? बिल्डिंग, तो हमारे बिजनेस के अंदर कौन आ रहा है? खरीदे हैं हमने बिल्डिंग, बिल्डिंग हमारे बिजनेस में आ रही है। जब आप बिल्डिंग को खरीद रहे हो तो आप पैसा किसी को पे करो, दैट पैसा इज गोइंग फ्रॉम यू, पैसा जा रहा है, बिल्डिंग आ रही है, तो आने वाली चीज़ को क्या करना है? डेबिट करना है, जाने वाली चीज़ को क्या करना है? क्रेडिट करना है। तो इसका रूल बन गया what comes in, what comes in debit, what goes out credit. What comes in debit, what goes out credit. जो आ रहा है उसको डेबिट करिए, जो जा रहा है उसको क्रेडिट करिए। This is the rule of real. एक पहला रूल जो हमेशा हमें दिमाग में मेंटेन करना है। रूल नंबर टू, रियल तो ये हो गया। रूल नंबर टू को कहा जाता है personal account. Personal account, this is a person, personal, person का अकाउंट, किसी व्यक्ति का अकाउंट, किसी बंदे का account. Debit the receiver, credit the giver. पाने वाला डेबिट, देने वाला क्रेडिट। अगर पेन मेरे हाथ में, आपने हमें पेन दी है, तो पाने वाला कौन है? मैं हूं। आपने मुझे पेन दी है, I am the receiver, तो मैं क्या बन जाऊंगी? डेबिट। आपने दिए, देने वाले गिवर कौन हो? आप हो, तो आप क्या हो गए? Credit. Debit the receiver, credit the giver. Real ने क्या बोला? What comes in debit, what goes out credit. Personal account क्या कहता है? Debit the receiver and credit the giver. अब हम थर्ड वन की बात करते हैं, नॉमिनल अकाउंट। थर्ड अकाउंट कौन सा होता है हमारा? Nominal account. नॉमिनल अकाउंट क्या होता है? बहुत इजी होकर अकाउंट्स को समझिएगा। Today is the first class, बहुत रिलैक्स होकर के, टफ नहीं है अकाउंट्स। जिस बच्चों के दिमाग में ये बैठा हुआ है कि अकाउंट्स मेरे को तो आएगी नहीं, टफ है, प्लीज़ फॉरगेट इट। ऐसा कुछ भी नहीं है, एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ो, सब कुछ बहुत ईजी है। नॉमिनल अकाउंट कहता है all the expenses, expenses and losses debit. जितने भी खर्चे हैं, जितने भी लॉसेस हैं, सबको उठा के क्या करो? डेबिट करो। And all the incomes and gains credit. आपको पता है जब तक कॉमर्स साथ रहेगा, इधर eleventh, twelfth, B com, M com, M B A, T G T, P G T, I A S, wherever the commerce will with you, जहाँ पे भी कॉमर्स आपके साथ होता है, the things will never change, the things will never change, the things will remain the same, rule will never change. What are the rules we are learning? The rules we are learning, there are three rules. First is the real account, second is the personal account, and third is the nominal account. Real account says what comes in debit, आने वाली चीज़ को डेबिट करना है, what goes out credit, जाने वाली चीज़ को क्रेडिट करना है। Personal says debit the receiver and credit the giver. And nominal किसको डील करता है? खर्चों को और इनकम को डील करता है। Expenses and losses are debit, income and gains are credit. तो these are the three rules, यही हमारे तीन फंडामेंटल रूल्स हैं which we have to follow, right. So अब बात आती है ये rule, why we are learning these rules. तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट चैप्टर हम डील करेंगे which is very much important chapter. The name of the chapter which we are going to start is the name of the journal. जो चैप्टर अब स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम है जर्नल। जर्नल एंट्री सीखने के बाद I can say thirty percent accounts की चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, थर्टी परसेंट। तो जर्नल के रूल जो होते हैं वो कैसे बनाया जाता है, क्या करा जाता है, from the very beginning we are going to learn the journal. Journal को हम लोग डे बुक भी कहते हैं। Journal is also known as a day book. Journal को हम लोग जो डेली ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उसको तुरंत तुरंत हम लोग ने क्या करना है, यूज़ करना है। डेली रूटीन बुक भी होती है ये, daily routine book. For example हम लोगों के पास एक कॉपी है, ए एक कस्टमर है वो आया तो ए ने क्या खरीदा नोट कर लिया, बी ने क्या खरीदा नोट कर लिया, सी ने क्या खरीदा नोट कर लिया, ए फिर से आया, फिर से एक ही बात को रिकॉर्ड करा। थर्टी फिफ्थ पेज नंबर पे आ गए, फर्स्ट से थर्टी फिफ्थ पे फिर से ए आ गए, फिर से ए की रिकॉर्डिंग हो गई। तो एक ऐसी कॉपी जिसको हम लोग जो भी आता है उसकी रिकॉर्डिंग्स करते हैं, that, that copy is known as a journal. अब हम अकाउंटिंग सेंस में जर्नल की बात करें, अभी कोई क्वेश्चन नहीं खोलना है, कुछ नहीं करना, अभी सिर्फ सुनना है। Then we will start doing the question, right? I let you know how to solve the question. Definitely I make you sure that you can solve your question by yourself, you will not require me also. तो जर्नल के कॉलम्स क्या होते हैं, इसमें कुछ कॉलम्स होते हैं, एक सिस्टमैटिक वे होता है जिसको हमें करना है, राइट? तो what are the वो journals column? First is the date, first is the date and second is particulars.
and third will be named as LF, and then amount debit, amount credit, date किस डेट को ट्रांजैक्शन हुआ, पर्टिकुलर्स जो भी ट्रांजैक्शंस हुआ। अब बात आती है व्हाट इज एल एफ, बता रही हूँ, amount debit, amount credit. Now एक वर्ड एल एफ है ये। अब क्या बात आती है यहाँ पर रफ में मैं बता रही हूँ आपको कि एल एफ क्या होता है। एल एफ की फुल फॉर्म होता है लेजर फोलियो। लेजर फोलियो को अगर हम लोग एक कॉमन लैंग्वेज में बात करें, ये एक बुक होती है, उसके पेज नंबर को, उसके पेज के नंबर को हम क्या बोलते हैं, लेजर फोलियो। इस बुक का नाम है लेजर बुक। जो बुक एक और बनेगी उस बुक का नाम है लेजर बुक और उसके पेज नंबर को हम फोलियो कहते हैं, तो इसका नाम पड़ गया लेजर फोलियो। अभी इस जर्नल के फॉर्मेट में सिर्फ कॉलम बनेगा, इस कॉलम का कोई भी यूज़ अभी हमारे पास नहीं है। अब बात आती है कॉलम्स हो गए तैयार, these are not required, it is for making you learn. तो there are five columns to maintain a journal. Journal को मेंटेन करने के लिए फाइव कॉलम्स चाहिए, date, particular, L F, amount debit and amount credit. अब बात आती है इसके ट्रांजैक्शंस को कैसे लिखना है। आप जब कभी भी कोई भी बुक खोलोगे, एनी ऑफ योर बुक, किसी भी राइटर की बुक, कोई भी बुक खोलोगे, उसमें जर्नल चैप्टर जब आप खोलोगे ना, तो उसमें आपको फर्स्ट क्वेश्चन मिलेगा बिजनेस स्टार्टेड का। स्टार्ट को कॉमेंट्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉमेंट्स। या तो लिखा रहेगा बिजनेस स्टार्टेड या लिखा रहेगा बिजनेस कमेंस्ड। किससे लिखा? विद फाइव लाख। क्वेश्चन में लिखा हुआ है बिजनेस को शुरू किया, बिजनेस स्टार्टेड कितने से? पाँच लाख रुपए से। अब इसकी एंट्री कैसे करनी है, हम लोगों ने कॉलम बनाए थे, these are the column. Suppose करते हैं हम लोगों ने आज बिजनेस शुरू किया, टुडे इज ट्वेंटी फिफ्थ, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे twenty fifth November twenty, right. Business, अब देखो, अब हमने क्या कहा था, हम लोग किसके पॉइंट ऑफ व्यू से काम करते हैं, बिजनेस के। हमारे हाथ किसके हाथ है, बिजनेस के हाथ है। अब जब आप बिजनेस शुरू करोगे तो बिजनेस से पैसा आएगा। पाँच लाख रुपए से बिजनेस शुरू कर रहे हो, कितने से बिजनेस शुरू कर रहे हो, फाइव लाख से बिजनेस शुरू कर रहे हो, राइट। फाइव लाख से बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो इस पाँच लाख की हमें एंट्री करनी है। किसकी एंट्री करनी है? इस पाँच लाख की। तो हम कैसे इसकी एंट्री करेंगे ये देखते हैं। पैसे से एंट्री कितने, पाँच लाख से हम एंट्री करनी है। हमें पाँच लाख रुपए हमारे बिजनेस में आ रहे हैं। आने वाली चीज़ को क्या करना था, डेबिट करना था। आ क्या रहा है, कैश।
हम लोग एंट्री कैसे करेंगे? जो चीज़ें आ रही हैं उसको डेबिट करना है। एंट्री हो गई कैश अकाउंट डेबिट। अकाउंट को क्या लिखते हैं? ए ऑब्लिक सी। अकाउंट को क्या लिखेंगे? ए ऑब्लिक सी। और डेबिट को क्या लिखते हैं? डेबिट को क्या लिखते हैं? डी आर से डिनोट करते हैं। कैश अकाउंट डेबिट हो गया। हमने कौन से कॉलम बनाए थे? Date, particular, L F, amount debit और अमाउंट क्रेडिट। तो ये एंट्री हो गई हमारी। कितनी तारीख को शुरू किया भैया? ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर ट्वेंटी को शुरू किया, कैश अकाउंट डेबिट। ठीक, अब ये जो पैसा है वो किसके रूप में आ रहा है? कैपिटल के रूप में आ रहा है। तो cash account debit to capital कितने रुपए से? फाइव लाख से। मैंने बताया एल एफ के कॉलम को कराना जरूरी है, लेकिन कुछ लिखेंगे नहीं। अमाउंट डेबिट कॉलम में अमाउंट और क्रेडिट कॉलम में अमाउंट। ठीक है, एंट्री हो गई cash account debit to capital. जिस चीज़ से बिजनेस शुरू होगा वो चीज़ें डेबिट होंगी। यहाँ कैश से शुरू हो रहा है तो कैश डेबिट हो गया, राइट, और टू कैपिटल ऑलवेज। अब हम यहाँ क्या लिख देंगे? बीइंग बिजनेस स्टार्टेड। बिजनेस को हमने क्या किया? स्टार्ट किया, right. Is it clear up to it? Another example इसी साथ लेते हैं। हम करते हैं कि हमने बिजनेस शुरू किया, बिजनेस स्टार्टेड विद मान लेते हैं कैश दो लाख रुपए, ठीक, एंड बिल्डिंग दस लाख। ठीक है, हमने ये दोनों चीज़ से एक स्टॉक भी मान लेते हैं। चलिए, तीनों चीज़ों से बिजनेस हम लोग ने शुरू किया। अब जिन जिन चीज़ों से बिजनेस शुरू है वो वो चीज़ें डेबिट हो जाएंगी। कैश भी आ रहा है बिजनेस में, बिल्डिंग भी आ रही है और स्टॉक भी आ रहा है, तो तीनों ही चीज़ें क्या हो जाएंगी? डेबिट हो जाएंगी। एंट्री क्या हो जाएगी हमारी? कैश अकाउंट डेबिट, और क्या आया? बिल्डिंग, बिल्डिंग अकाउंट डेबिट, और क्या debit? Stock, stock account debit. अब ये तीनों ही चीज़ें डेबिट हो गई। क्या हमारी क्रेडिट है? To capital. Is it clear? कितने रुपए से कैश था हमारा? टू लैक्स, तो डेबिट कॉलम में क्या आएगा? Two lakhs, ten lakhs and one lakh. Total कितने होगा? तेरह लाख। दिस तेरह लाख विल बी कैपिटल. ये तेरह लाख हमारी क्या है? कैपिटल है। एंट्री हो गई ये। और हमें यहाँ पे क्लैरिफिकेशन देना होता है। This is known as a narration. इसको क्या कहा जाता है? नरेशन। इसमें फिर से वही नरेशन, बीइंग बिजनेस स्टार्टेड या फिर कमेंस्ड, ठीक है। तो this is the first entry which we will see everywhere in every question of the first entry, right. अब नेक्स्ट देखते हैं क्या हो सकता है। नेक्स्ट क्या हो सकता है, कोई भी जगह जो हम कोई चीज़ करेंगे, सेल करेंगे गुड्स को या फिर परचेज करेंगे। ये जो सेल होती है वो भी दो तरीके की होती है एंड परचेज भी कितने होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। अब हम पहले सेल्स की बात करते हैं। या तो आप नगद माल बेचोगे या तो आप उधार माल बेचोगे। इधर you will sell the goods on cash और ऑन क्रेडिट, या तो नगद या फिर उधार। जब आप नगद कोई चीज़ बेचोगे, बेच रहे हैं, बेचेंगे तो गुड्स जाएगा, पैसे आएँगे। गुड्स जाएगा, बेचेंगे और पैसे आएँगे। आने वाली चीज़ को डेबिट करना था, इसका मतलब कैश आएगी तो कैश क्या हो जाएगी, डेबिट हो जाएगी। और आपके पास से क्या जा रहा है, आपका स्टॉक जा रहा है, इसका मतलब आपकी सेल हो रही है। तो आपकी अगर नगद कैश है तो आप एंट्री क्या करोगे, कैश अकाउंट डेबिट टू क्या करने से, सेल करने से आपका स्टॉक जा रहा है। आने वाली चीज़ को डेबिट किया, कोई चीज़ बेचेंगे पैसे आएँगे, डेबिट किया और आपका स्टॉक जा रहा है तो क्या किया, क्रेडिट किया। उसी के अगेंस्ट अब क्रेडिट में माल, उधार माल बेचा, आपने उधार बेचा, स्टॉक तो गया लेकिन पैसे अभी नहीं आए, पैसे आएँगे, अभी आए नहीं है, आना बाकी है। जब हम उधार माल बेचते हैं, जिस इंसान को हम उधार बेचते हैं, the person to whom sold goods on credit, जिसको भी हम उधार माल बेचते हैं, जो पाने वाला बंदा होता है उसका नाम होता है क्रेडिटर। पैसे लेने बाकी हैं, डेटर, ठीक है, पैसे लेने बाकी हैं। जिस सपोज ए को उधार माल बेचा, पाने वाला कौन है, ए, तो ए की क्या अकाउंट क्या हो जाएगी, डेबिट हो जाएगी, ए अकाउंट डेबिट। क्या किया आपने, सेल की है, किसको की है, ए को की है। अगर नगद होती तो पैसे आते, या नगद तो है नहीं, पैसे लेना बाकी है, किससे लेना बाकी है, ए से। तो यहाँ पर उस बंदे का नाम डेबिट हो गया जिससे पैसा लेना बाकी है। पाने वाला कौन है, ए है, और आपके पास से क्या जा रहा है, स्टॉक जा रहा है, लेकिन कैश आ नहीं रही है। जिसको हम उधार माल बेचते हैं, ठीक है, जिसको भी हम उधार माल बेचते हैं वो बंदा क्या कहलाता है, डेटर कहलाता है। डेटर कौन होता है, debtor is the person to whom goods are sold on credit. Debtor वो इंसान होता है जिसको हमने उधार माल बेचा है। Debtor is the person to whom the goods are sold on credit. Debtor वो इंसान है जिसको उधार माल बेचा है। बिक्री कितने तरीके की हुई? टू, इधर कैश और उधार। नगद माल बेचा, पैसा आया इसलिए डेबिट था, सेल्स हो गई, स्टॉक गया। अगर पैसा नहीं आया मतलब उधार माल बेचा, जिस इंसान को बेचा वो डेबिट, और वो इंसान का नाम क्या है अकाउंटिंग लैंग्वेज में? डेटर। डेटर एक वो इंसान है जिसको हमने उधार माल बेचा है और जिससे पैसे लेना बाकी है। The person to whom goods are sold on credit. और सेल, देखिए सेल तो दोनों केस में हुई है क्रेडिट, क्यों? आपका गुड्स तो दोनों केस में गया है, एक केस में आपके पास नकद आ गया और एक केस में इस पैसे लेना बाकी है। Is it clear up to it? इसी तरीके से जैसे सेल दो तरीके की है, उस तरह हमारे परचेजेस भी कितने तरीके की हो गई? टू टाइप की हो गई परचेजेस। ठीक, अब वो दो टाइप कौन से हैं ये देख लेते हैं। नंबर वन नगद, नंबर टू उधार। ठीक, जब आप कोई चीज़ खरीदते हो, मैंने ये पेन को खरीदा, खरीदा तो ये पेन मेरे पास आ गई, मेरे पास से क्या गए? पैसे गए। अगर हम नगद खरीदते तो मेरे पास क्या आती? पेन आती। आने वाली चीज़ को डेबिट करना है तो परचेजेस अकाउंट डेबिट हो जाएंगे। नगद खरीद रहे हैं, क्या जा रहा है? कैश जा रहा है, तो to cash. Is it? Purchases account debit to cash. उसी के अगेंस्ट अगर हम उधार खरीदते हैं, उधार खरीदेंगे, खरीदना तो है ही है, माल तो आ ही रहा है, परचेजेस अकाउंट डेबिट। लेकिन क्या कैश जा रही है? कैश जा नहीं, कैश देना बाकी है, टू क्रेडिटर। जिस इंसान से हम उधार माल खरीदते हैं, जिस बंदे से हमने उधार खरीदा है, पैसे तो दिए नहीं, उस बंदे का नाम क्या है? Creditor. Creditor is the person, is the person from whom goods are bought on credit. आप लोगों को भी समझा रही हूँ, इसके पीडीएफ्स आपको दे दूंगी मैं क्लैरिफाई करा के। अभी सिर्फ समझो, इंपॉर्टेंट है समझना, सब कुछ बुक में होता है, अंडरस्टैंडिंग मेंटेन करनी ज़रूरी है। नगद खरीदा, purchase account debit to cash, उधार खरीदा, परचेज अकाउंट डेबिट उस बंदे का नाम जिस बंदे से उधार खरीदा है। I hope up to this, I think it's clear up to it, right. चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर वन, क्वेश्चन कह रहा है business started with twenty lakhs. कितने से बिजनेस शुरू किया? ट्वेंटी लैक्स से। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है goods goods purchased from A of rupees one lakh. A से खरीदा, नगद नहीं खरीदा, this is the उधार खरीदना। गुड परचेज्ड फॉर फिफ्टी थाउजेंड, कुछ नहीं कह रहा, इसका मतलब नगद खरीदा, ठीक है। आप लोग भी मेरे साथ साथ क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा तभी समझ आएगा। गुड्स सोल्ड फॉर रुपीज, ये मत सोचिएगा अरे बाद में कर लेंगे भी समझ जाते हैं, एक बार कर लो फॉर एवर के लिए हो जाएगा। For one lakh fifty thousand. Next दे रखा है goods sold for fifty thousand to Ram. ये हमारे पांच क्वेश्चन दे रखे हैं, इन पांच के मैं एंट्री बोला, जनरल एंट्री बनाई है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या, बिजनेस शुरू किया बीस लाख से, गुड्स खरीदा ए से एक लाख का, गुड्स खरीदा पचास हज़ार का, गुड्स बेचा एक लाख पचास हज़ार की, गुड्स राम को बेचा पचास हज़ार का, ठीक है। अब one by one we will do the entry. Entry number one थी कि बिजनेस शुरू किया, कॉलम बना लीजिएगा अपने पास, ठीक है, और आराम से एक एक क्वेश्चन को करिएगा और करके नहीं आएगा then you may ask. पहला क्वेश्चन था बिजनेस शुरू करने का, डेट जो भी हो, बिजनेस जिस चीज़ से शुरू करेंगे वो डेबिट कैश से किया तो कैश अकाउंट डेबिट, ठीक है। टू थोड़े बीच से लिखिएगा, टू कैपिटल, कितने से शुरू किया, बीस लाख से, डेबिट कॉलम यहाँ लिखिएगा बीस लाख, ठीक है, और ये है आपका इसके सामने का क्रेडिट कॉलम। यहाँ लिखने का ढंग समझ लीजिएगा। अच्छा, इसके सामने यहाँ आएगा। नरेशन लिखेंगे हम लोग क्या, बीइंग बिजनेस स्टार्टेड, ठीक है, being business started, that's it. ये हो गई entry number one. Entry number two क्या थी? एंट्री नंबर टू क्या थी हमारे पास? Goods purchase from Ram, Ram से गुड्स खरीदा, ठीक है, राम से खरीदा, तो एंट्री नंबर टू खरीद रहे हैं, आ रहा है, आने वाली चीज़ को क्या करना है, डेबिट करना है, तो एंट्री क्या हो गई, परचेस अकाउंट डेबिट, ठीक। खरीद रहे हैं, किससे खरीद रहे हैं, अभी ए से खरीद रहे हैं, it means उधार है, उधार है तो कैश तो जा नहीं रहा है, तो यहाँ पे टू ए कितने का, वन लाख का, यहाँ पे वन लाख की एंट्री कर दी। नरेशन लिखना है तो यहाँ क्या लिखेंगे, being goods purchased on credit, being goods purchased on credit, right, उधार माल खरीदने की एंट्री हो गई। सेकेंड अब हो गई एंट्री। थर्ड क्या थी, गुड्स खरीदा लेकिन नगद खरीदा है। इसका मतलब आपने जब गुड्स खरीदा है, आ तो रही है चीज़ आपके पास, ठीक है, गुड्स आ तो रहा है लेकिन आपका पैसा जा रहा है, तो यहाँ पे एंट्री क्या हो जाएगी, entry number three, purchases account debit, कितने की, टू कैश। क्यों कैश क्रेडिट किया, क्योंकि अब गुड्स को नकद खरीद रहे हैं, being goods purchased in cash, ठीक है, कितने का था, पचास हज़ार का, तो पचास हज़ार will be debited and these पचास हज़ार will be credited also, ठीक है। नेक्स्ट एंट्री क्या है हमारी, सोल्ड कर रहे हैं गुड्स को, कितने का, एक लाख पचास हज़ार का, नगद बेच रहे हैं, नगद बेच रहे हैं तो ऑब्वियसली पैसे हमारे पास आएंगे। एंट्री नंबर फोर क्या हो जाएगा, कैश आएगा तो कैश अकाउंट डेबिट, क्या करने से, सेल करने से, to sales. How much was account, amount कितना था, एक लाख पचास हज़ार, दिस एक लाख पचास हज़ार will be credited also. What will be the narration? Being Goods sold on in cash है, ठीक है। लास्ट एंट्री क्या होनी चाहिए? गुड्स बेचा है, उधार बेचा है, किसको बेचा है? इस राम बंदे को बेचा है, तो पाने वाला क्या हो जाएगा? डेबिट हो जाएगा। तो एंट्री क्या बन जानी चाहिए? राम्स अकाउंट क्रेडिट। क्या कर रहे हो आप? बेच रहे हो, that is cell कर रहे हो, तो to sales, how much amount? This पचास हज़ार will be the amount. I hope up to this clear, right? तो फर्स्ट एंट्री क्या होनी थी? सिंपल वे में समझेंगे। वी आर लर्निंग जर्नल। हम क्या पढ़ रहे हैं? जर्नल पढ़ रहे हैं। जर्नल में क्या करना है हमें? वो डेली बुक रिकॉर्ड करने अपने ट्रांजेक्शन्स को। फर्स्ट ट्रांजेक्शन था हमारे बिजनेस को स्टार्ट करने का ट्रांजेक्शन्स, ठीक है। अब बिजनेस स्टार्ट किया हमने कितने से? बीस लाख से। तो बीस लाख की एंट्री क्या होनी चाहिए? जिस चीज़ से बिजनेस शुरू किया वो चीज़ क्या हो गई? डेबिट हो गई, और कैपिटल क्या हो गया? क्रेडिट हो गया। तो cash account debit to capital. Next question था हमारे पास, हम गुड्स खरीद रहे हैं लेकिन किससे खरीद रहे हैं? ए से खरीद रहे हैं, उधार खरीद रहे हैं। तो उधार की एंट्री, पैसे तो जा नहीं रहे, हमें इस बंदे को पैसा देना बाकी है। जिस बंदे को पैसे देने बाकी होते हैं वो क्रेडिटर कहलाता है, हमारी लाइबिलिटी होती है। Purchases to A. Next क्या था? परचेज किया पचास हज़ार का, परचेज किया, गुड्स आया लेकिन पैसे भी गए, पैसे गए तो एंट्री क्या हुई? Purchases account debit to cash, right. Next क्या थी? गुड्स बेचा है, कितने का? पचास हज़ार का बेचा है, ये एक लाख पचास हज़ार का नगद बेचा, तो नगद की एंट्री क्या हुई? कैश आया टू सेल्स, ठीक है। Next and the last was what? Goods बेच तो रहे हैं किसको? राम को। पाने वाला कौन है? राम। तो राम से account debit to sales, right. तो पैसा लेना बाकी, जिसको देना बाकी है वो क्रेडिटर, जिससे लेना बाकी है वो डेटर है, वो क्या हो जाता है? डेबिट हो जाता है। I think this much is clear. आगे प्रोसीड कर जाएं। अगर कहता है रेंट पेड दस हज़ार, ठीक है। नेक्स्ट कहता है रेंट रिसीव्ड पंद्रह हज़ार। ये जो रेंट है हमारा, अगर रेंट हम पे कर रहे हैं, अगर रेंट हम पे कर रहे हैं तो ऑब्वियसली पे कर रहे हैं तो हमारा खर्चा है, एक्सपेंस है, राइट। और अगर रिसीव कर रहे हैं, यही रेंट हमारा क्या है? इनकम है।
आप कोई चीज़ पे कर रहे हो आपका खर्चा है, आप कोई चीज़ रिसीव कर रहे हो आपकी इनकम है। और खर्चे और इनकम को कौन डील करता है? खर्चे और इनकम को कौन डील करता है? नॉमिनल अकाउंट। कौन डील करता है? नॉमिनल अकाउंट। वो क्या कहता है? सारे खर्चों को क्या होना है? डेबिट होना है। अगर हम ये फर्स्ट एंट्री करें, रेंट पेड दस हज़ार, हमारा ये रेंट क्या है? भी खर्चा है क्योंकि पे कर रहे हैं। और नॉमिनल क्या कहता है? All the expenses are debited, तो रेंट will be debit. तो हमारी एंट्री क्या हो जाएगी? रेंट अकाउंट डेबिट, राइट। जब रेंट आप पे कर रहे हो, आपके पास से पे कर रहे हो, आपके पास से क्या जा रहा है? कैश जा रहा है। तो what going on? Cash is going on. तो rent account debit to cash. अगर रेंट पे करोगे तो एंट्री क्या बनेगी? रेंट डेबिट हुआ क्योंकि खर्चा है, और पेमेंट कर रहे हो कैश में इसलिए कैश क्रेडिट हो गया, राइट। इसी के अगेंस्ट अगर रेंट रिसीव्ड होता, एंट्री नंबर टू की अगर हम बात करें, रेंट रिसीव होगा तो हमारी क्या है? इनकम है। क्या है? इनकम है। नॉमिनल कहता है इनकम को क्या करो? क्रेडिट करो। रिसीव हो रहा है तो पैसा आपके पास आ रहा है, आने वाली चीज़ को क्या करना है? डेबिट करना है। तो cash account debit to rent. जब रेंट खर्चा था तो डेबिट हुआ, जब रेंट इनकम है तो क्रेडिट हो गई। पैसे जा रहे थे, पे कर रहे थे तो कैश क्रेडिट हुआ, तो पैसा आ रहा है तो कैश डेबिट हो गया। रेंट पेड तो rent account debit to cash, rent receive cash account debit to rent. Next एक एग्जाम्पल लेते हैं, क्वेश्चन में दे रखा है commission received ten thousand. Next question has given salary paid thirty thousand. Commission receive, receive कर रहे हैं, जब रिसीव करेंगे तो पैसा आ रहा है, then cash account debit किसके रूप में आ रहा है? Commission. Commission is an income, nominal कहती है इनकम को क्या कर दो? क्रेडिट कर दो। Cash account debit to commission. उसी के अगेंस्ट सैलरी पे कर रहे हो तो आपका ये खर्चा है, खर्चा क्या होता है? डेबिट होता है, तो salary will be debit, salary account debit. जब सैलरी पे करोगे तो पैसे जाएंगे, जाएंगे तो क्रेडिट करेंगे तो to cash, right. I hope up to this clear.
अगर हम लोग को तीन बातों का ध्यान देना, real, personal and nominal. Real कहता है कि आने वाली चीज़ों को डेबिट करिए, जाने वाली चीज़ों को क्रेडिट करिए। कहाँ से? बिजनेस से। हम जब ये ध्यान रखेंगे हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से काम कर रहे हैं, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं। उसी के अगेंस्ट पर्सनल कहता है पाने वाला अकाउंट डेबिट, देने वाला credit, debit the receiver, credit the giver. इस चीज़ को रट लीजिए। नॉमिनल कहता है खर्चा है तो डेबिट कर दो, इनकम है तो क्रेडिट कर दो। कमीशन रिसीव हो रहा था, इनकम है इसलिए क्रेडिट है, सैलरी पे कर रहे थे, खर्चा है इसलिए डेबिट है। आ क्या रहा है कमीशन के रूप में, आ रहा है कैश, दैट इज रियल। यहाँ पे जा क्या रहा है cash. Entry number will be cash account debit to commission, entry number two will be salary account debit to cash, right? If any problem you may ask. So thank you so much for the class.